उसकी बड़ी बज़ाय है कि जमीनी सका पर हमारी फकड नहीं, बिल्कुल भी फकड नहीं हर फील में हम लोग पमजोर हैं, दिनी फील में देखिज़े कमजोर नतवादाथ हमारे अच्छे दुन्यावी तुई में देखीजिए तो वहाँ पर भी हम तुम जो हो दुन्यावी दॉप्तर हो, इंजिनियर हो, वफीन हो, लॉयर हो सिविल सर्विसेज हो, तीन परसेंट आईएस के अंदर रेजर्वेशन है मुसल्मानों का बच्चा, सौ अगर बच्चा आईएस बनेगा हिंदुस्तान में सौ आईएस की ज़र्वत है तो वह मैंसे तीन मुसल्मानों का होना चाहिए लेकिन तीन नहीं दे पाते, एक भी नहीं दे पाते हमारे नौजवान पद्धिशा भलत हो चुका पुरान और हदीश से हमें लोग मौर जुके हैं और एक बात याद रखे रहा है यही तारियती बर्मा, यही तारियती भुकारा की समर्तन की उम्मिल उसके जो विद्धान में उप्थे जो बुरूर उप्थे उनकी बातों को ना मान कर अप्री मन मानी करते कि मुसल्मानों को कटवाया है और वो दिन दूर नहीं में लिपके दे रहा हो आने बादे पाँच साथ के अंदर हिंदुस्तार के अंदर बिन मुसल्मान कटेगा और कट रहा है उस वक्त हम अपना तस्फ़ुस बचा लेंगे देखते हैं कैसे बचा रहा है कि मुसल्मान दूसरे मुसल्मान से लफ्रत कर रहा है आमार अच्छे नहीं है वर्मर नभी की जो शरीयत हमारे पास है इस इस अ गुट अपर्चुनिटी पर और और मुस्लिम परसंट है जमीन के अपर जो मुसल्मान बस्ते हैं उनके पास जो शरीयत है रसुल्मान सल्ल्मान अलही वसल्म की जो शरीयत है सारी चीजों का जिक्र है करोना पाइरेंस चीन के अंदर फैला जो फैला आप अपमे शरीयत की ग्रिश्टी से देखे अल्ला ने परान में का या एयुहन्ना सुक्लू मिन्मा किल अर्ज हलालं तय्यबा वला तत्बियू कुद्वादिश्टी शरीयत है खाओ वो चीजें जमीन पर है जो हलाल है जो पाथ है जो पुवित्र हलाल तय्यबा पाथ और हलाल मास भी खाए तो उन जानवाँ का खाओ जो हलाल है हसी है बकरी है और भी बड़े जानवर है चोटे जानवर है चिकन है जो हलाल है खुलू मिन्मा किल अव्ज हलाल तय्यबा जानवाँ में उन जानवरों को हम खा सकते हैं जिसको अल्मा ने हलाल है उनको हलाल किया लेकिन चीन के अंदर हराम जानवर भी खाते हैं वह उनसान निंसानर को खा जाते हैं और यह करोना वाइनिस दो जानवर में खाने से आता है वाया जाथ है एक छिप्कली के अंदर पाया जाता है साफ काता है तो उसका भीक और उसका जहर कुछता है तो वायरस होता इक तरह ऐसे छिपकली अगर आपको कात ले तो वहीं वायरस आपके अंदर सरायर कर जाता है अजब वायरस आपके अंदर जाता है तो पिर उस वायरस का कोई एंटी डोज नहीं है कोई दवाई नहीं बनी डिए। जिसकी वज़ा से आदम मर जाता है। चीन के अनदर होगा रहा है। उसको फॉर्ण गोड़ियों से भून दिया जा हुए। उनसे ताकि आगे ना बड़े बड़ाइस, आगे ना जाए इसी लिए कहा गया पुरान और सहीत एक ऐसा हिजाम है जोसे जो मुस्लिम के लिए नहीं भशुल्द काक का तर्जमा करते हुए किसी जमाने के अंदर में बड़े बित्वान ने कहा था यहां आपक्च बाते हैं कुछ राखो वाइद पुरान संत मत भातो तो अबलग जो सुन्दर हम चाहे कोई बिना मुहम्मद पाहिया को यह जुन्या के लोगों अगर महान मनना चाहते हैं इस वाइद वाइद ग्रेट परसन आप दो वाइद वाइद यह वाइद वाइद उषया तो यह वाइद वाइद परसन आप दुन्या के बड़े इसान नहीं बन सकते महाल इंसां बोग हैं सकते क्यों उनके पांट वस्षिस्टा में जो शरीयत है पुरान है शरीयत है हादिस रसूल इनके अंदर ये चीज़ बताई गई है अगर आप तुट्वेलेट में भी जाना है बातूल में तो कैसे जाएंगे तो मुहमद रसूल नहीं उसका भी मेंशन किया इसलिए पुरान कहता खलान चीज़ें खाएंगे जमीन पर जो है और चिप्चिली, चंगादर, चुहा, चुहा में खाते है और भी होट सारे से जाना है चीज़ें एक ऐसा मुलक है दुन्या का जहां पर दुन्या के तमाम जानगादर को खाना जाएस समस्क है वह कोई शरीयत नहीं चीज़ें वह किसी खुदा को नहीं मानते किसी खुदा को किसी अव्ला को नहीं मानते कम्यूनिजम है इनको कम्यूनिजम मौला जाता है जो कि है अकल के ऊपर बावसा करता है जो किसी अतर को प्तिन को रिखा जाते हैं रिख्वा जाते हैं और और भी जानवर हैं जहां जो इसा रिवाज यह वैसा खाते हैं तो चिपकली दिमाग तेज बढ़ाने के लिए वो लोग खाते हैं दिमाग को तेज को शार्ष करने के और उसके साथ साथ चंगादर रात पर मेले से अंदर में होता हैं और इसके मदाए लंबSराव को लिए इस तनदको भुटेन कमई लिए चोहफो तेज होता है चोडती सी बाड़ी को उसकी होती है इस चंभाद नी चीस के अंदर चौन detailing dollar का इस improvement वोब उनुने का जहीं आम दुख़ाएंगे चुपकली भी खाएंगे और चमगादर भी खाएंगे तो उपर वाले आपा कि अच्छ खाओंगे त्रूनसे मत्तों हो चिपकली राट निए चमगादर आग़ आपको राट नहीं है उसका शलाज नहीं और उसका वायरिस लोगो आप अगर खाना खाते हैं तो हाथ धोकर खाईए रसूल ला का तरीका है आप कुछ भी खाते हैं तो हाथ धोकर खाईए अगर आप फ्मार्टिट से कोई फ्लूप्स लेते हैं उसको रोईए आप तब खाईए that everything mentioned by the last rocket, Mr. म्ह another, uniform specifically मुहम के खरे Combatります हर निजान को बताई गया हर सिस्टम को बता गया अगर हम जिब्दी बने रहें हम अपने हग्धर्मी में रहें अगर हम अपने फाइदे में रहें और हमने शरीयक bisa बawaायाय अप रचड़ दिया हम में न तो पुरान तो देखा हम अपने मनमर्दी करने लगें तो प्यामत तुहा सकती है गरिमा पड़ने वालो तभी तुम काम्याब नहीं होसकते इजद्दार पौम नहीं होसकते इस धर्दी पर क्या कहा लारे वांतुम अलारों तुम्ही सर बनंदर होगे पुरान में कहा है अब उफ़ार के लिए मुश्रिकीन के लिए यहूद नसारा के लिए क्या कहा जुरी बता रहे हुँ जिल्लत वल्मस्कना वजलील होगे रुस्वा होगे पुरान का यह ओडर है मुसल्मानों के लिए का वांतुम अलारों तुम ही सर बनंदर होगे यहूद नसारा के लिए का जुरी बता रहे हुँ जिल्लत वल्मस्कना वजलील है रुस्वा है लेकिन आप तारीफ उता करके देख लीजए आज की तारीफ में जिस कों के लिए बन्हें का वांतुम अलारों तुमी सर बनंदर होगे यह कों आज लुख रही है बिट रही है और जिन के लिए बन्हे लिए का हाँ कि वो जनीजए और रुस्वा होगे वो कों आज इस दिकी जिदी कुजार रहे है सबसे ज्यादा ताकत वर कौन इसलाई, अमेरिका, क्यों? उन्होंने फाज ऐसी चीज़े हैं जो शरीयत पर मुहम्मद रसुल रसुल लौह सल लौह अपनाया होगा और हम लोगे छोड़ा होगा जोड हम मौनते हैं, लीबत हम करते हैं, चुगल खोरी हम करते हैं, बद्जली हमारे अंदर हैं, और फिर हम कहते हैं कि आम कंप्रिक भी मुस्लिए है, या ऐयुहा लजीन आमनू मैयत द्द मिन कुमांदीनिही, दीन से शरीयत चेरु गरदानी करोगे, अल्ला तबारक वताना आरेसस को लेकर आए, अल्ला तबारक वताना वज्रंगदल को लेकर आए, बसोफ़े अबति लाहो बेखो, आप क्या समझते हैं, आपके ओपर सी डबल ए आया, तू क्यों आया, वालिया मैंन के अदर छेम पीस थे, बुसलिए, किसी की आवाज बन नहीं नहीं क्यों क्यों क्योंसी का खत्रा था, नहीं बोलेगो, कौम सा जमाना आएगा जब आपके वजूद के ओपर, आपके वजूद के ओपर खत्रा मनदला रहा हो, अब क्यों सा वक्त आएगा, कौम सी प्रेशारी आएगी, कि तब हम बोलेंगे, जिनको बोलना चाहिए तो बोलते नहीं, हम प्रिस्टेज ओपर अगर जोते हैं, तो हम लोगों के प्रेशायार हो जाता, के स्वाहिल हो जाता, यह इस कौम की तबाही की एक आलामात है, अगर आप यह सोचेंगे, कि नहीं मौना आम तो 30-30 कौरोड में, इंडिस्तान में, हम जैसे मिसल्मान, एक गुष्रे पर विश बुखारी चरीप बैट पर जहां पर लिखी गई, उनको गौन से निकाल दिया था गौनवाला, समर्गन, ताश्टन, अजबकिस्टान, बगदार, इस्पेन, जिसको युक्रेन बोला जाता है आज की डेट में, साड़े आठ सु साल तक मुसल्मानों की हक्मरानी थी, जमीन का कोई हिस्सा इसा बाती नहीं था, जिसमें मुसल्मानों के अजान के आवाज न गूस्ती हो, पुरान करीम की तिनावत के आवाज न पहुंची हो, कहा गया जिसके अंदर, लेकिन वहां के मुसल्मान बस ऐसी, अटकल पच्चू हो गए, अपपाहों के उपर, शरा आम, जिना आम, और जूट आम, चुबल कोरियां, इमाम बुखारी को भी अप्रे काउं से निकाल दिया गया, अल्ला तबारत वत ताला ने उनके उपर ऐसा जल्म किया, अल्ला ने ऐसे जाली मुद्शा को मुसल्म किया, जब कुल अल्ला का नेट बना परेशान होता है, उ उसके दिल से जब पत्वा निकलती है, तो वह राफा तबाह होकर नहीं जाता हूँ, फिर पता क्या हो हो, इस्पेंड जहां कर आज सुसान से मुसल्मानों की हुकूमत, कुर्टबा की जामे मस्जिद, कुर्टबा की जामे मस्जिद के, सारे 1400 बलब है, उसमे बलब हो गए थी, तो तातारियों के जरीए से, क्रिश्चन के जरीए से, इसाई मस्जिद के जरीए से, वहां के लोगों को, वहां के मुसल्मानों को, गाजल, मुली के तरह टाटा गया, वहां के नदियों के अदर पानी नहीं था, खून बहरा था, इनके खून से, कलिमा पड़ वालों के तूर्ण से वह भी यह सोच रहते हैं नहीं हम 35 पड़ोरे हैं वह तो हर घर के अंदर मुसल्मान था वह तो हर इराका हर शहर मुसल्मान के थे वहां पर यहार चुली थी गाजर हुप्ली के तरह का टाटा गया पुछने के लिए नहीं आया आज इस देश के अंदर वही तैयारी की जा रही है इनार्सी सीडवरे क्या है हिंदु रास्त बनाने का फस्त स्टेप है यह और हम लोग गिरोध करने में पीछे लेते हैं हम गिरोध नहीं करेंगे जो होगा देखा जाएगा बर्मा के अंदर जब इनार्सी हुई थी है यह बर्मा आपके तरीप मुसलमानों का नार्सी में नहीं आया तो उन मुसलमानों को नार्सी springs को था क्व प्रिज्जाओ कॉ उनके खाया के दर्ज नहीं की गए, क्यों इसलिए क्यों है आसे में नाम नहीं कामता, उस पेटिये थे वो, कौन सी तैयारी के हमने जालिमों से मुकाबले के लिए, कौन सी नमाज हमारी जिन्दगी में नहीं है, तमाम गणायों में हम शरी उए हुटर रहते हैं, वरना खुछा क्यों की खाकर ये बात कहीं जासती है, आप उस शरीयक के मांन देवारे हैं जिस शरीयक की अच्छाईयों का तजक्रा गूना क्या अक्सर कर और हैं, लामाज और भी ध्रम गढदर है, असान और भी ध्रम के परदे का जिकर है, सबसे बड़ी बात एक अल्ला का जिकर है, एक पुडेवासर वगूतेश वगूरा देव एक परमात्मा है, वाइबल इठा कर देख मिजे, वाइबल के अंदर जिकर कर दिया गया, और भी बहुत सारी घरंते हैं जिसके अंदर लिखा हुआ है, इसने कहा महमद आरी सलाम के बारे में, एक मैं तरह आएगा, पाली जबान का उड़ है मैं तरह, मुहमद को बोलते हैं पाली जबान के मैं तरह, वो मैं तरह आएंगे, और वो इनसानों को सीधा रास्ता दिखाएंगे, और मुहमद आली सलाम ने दिखाया, पाके की परेशानी बरदाश्त की तक्षरों की बारिशें की गई, आप आओ, आपके उपर जल्म शिक्तन किया गया और स्पाइट आउट आउट आए, आप इस सब को सत्य का मार, सत्य मार का दर्शन कराएंगे, सीधा रास्ता लिखाएंगे, सिर्क मुस्लिम के लिए नही दस हजार की पौश्ती, हजरत साथ बिन अबादा ने कहा कि मुहम्मद अल्यूम यूम अल्हमा, आज दल्वार का दिन है, आज इंतिकाम का दिन है, आज अबु चहल के उनिमा के शौमा, स्षीमा वलीद हम्दला मुगेरा के चेरों को नहीं छोड़ूँगा, आज सब को मा आ जाएगा, एक एक करके हम इंसाब रहेंगे, बिलाल हक्सी को तर्पा करवाना गया, उनका भी इसाफ देना होगा, इन गफ़ार को, अल्ल्ह के नबी के काम में आवास पहुंची, तो अल्ल्ह के नबी ने का कि साथ यहाँ, तुम्या आज आज बदले का दिन है, बलके आ ताकत तुम्हारे पास है, तो आज जिल्म करोगे, नई, उन्हों ने जिल्म किया, मुझे जिल्म करता हूँ, और मुझे जो जिल्म हुरे हैं, मैं सब को माद कर देता हूँ, क्योंकि अल्लह तबारक वताला ने मुझे पुरान में कहा कि है, मुहम्मद आपको रहमत बना कर इस धर्ती में भेजा जा रहा है, रहमत उल्लिनारमीन बना पर भेजा जा जा, बताएए इन लोगों को, जो इसलाम पर मुहमत के चरिशे पर एतरास करते हैं, ताल कटुमा इस्टिटियम के अंदर गुरू जी, एक किसर यारे के कपड़े भेंकर एतरास करता है, कि इसलाम शर्च है, we will be strong with our conception with the message of Quran, हमें Quran के साथ, मजबूती के साथ, stand करना होगा, हमें भेज़गाओ बिटाना होगा, जूट बूस की खेंदी बन करनी होगी, धन करना होगा, आज